तो हेलो गाइज, कैसे हैं आप लोग? आप लोगों का एक बार फिर से ओपीएस स्टडी सॉल्यूशन में स्वागत है। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं, आज मैं आप लोगों को BIHAR OPEN BOARD BBOSE का जो है जून जुलाई सेशन 2022 का जो एग्ज़ाम होने वाला है दोस्तों, चौदह तारीख से जो स्टार्ट होने वाला है, उसके लिए दोस्तों मैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको जो है प्रीवियस ईयर का करवा रहा हूँ। दोस्तों ये जो क्वेश्चन पेपर हमारा करंट सेशन का है, दिसंबर 2021 का है, अभी जो आपको जनवरी में एग्ज़ाम हुआ है उसी का क्वेश्चन पेपर है दोस्तों। इस क्वेश्चन पेपर से आपके एग्जाम में जो है क्वेश्चन पूछे जाने के चांसेस है, क्योंकि दोस्तों BIHAR OPEN BOARD के एग्जाम में जो होता है प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर रिपीट कर दिया जाता है। तो दोस्तों काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। जो भी हमारे जून जुलाई सेशन 2022 के स्टूडेंट हैं तो उनके लिए वीडियो काफ़ी ज़्यादा खास होने वाली है। दोस्तों आज मैं आप लोगों को फिजिक्स का जो है पूरा जो है क्वेश्चन पेपर करवाने वाला हूँ, तो वीडियो में शुरू से लेकर एंड तक बन रहिएगा दोस्तों। एक एक ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का मैं हंड्रेड परसेंट करेक्ट आंसर बताने वाला हूँ, ठीक है गाइज। तो वीडियो को शुरुआत करते हैं और दोस्तों अपनी तैयारी में जोर शोर से जुड़ जाइए, क्योंकि अब जो है आपका एग्जाम जो है काफ़ी ज़्यादा नज़दीक है। तो गाइज यहाँ पर देख सकते हैं हमारा ये दिसंबर सेशन का क्वेश्चन पेपर 2021 का है और क्लास ट्वेल्थ का है और ये फिजिक्स का है। दोस्तों मैं आपको सारे जो आर्ट्स के स्टूडेंट हैं उनका भी मैं इस बार क्वेश्चन पेपर करवाने वाला हूँ, ठीक है। और जो हमारे साइंस के स्टूडेंट हैं तो सभी का मैं फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, मैथ सभी का क्वेश्चन पेपर का सोल्यूशन करवाने वाला हूँ। तो गाइज़ काफ़ी ज़्यादा अब जो है आप लोगों को वीडियो देखने को मिल सकती है हमारे चैनल पे, और आपको जो एग्ज़ाम में कहीं भी कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली, आप जो है अपने एग्ज़ाम में बहुत ही अच्छा करने वाले, ठीक है गाइज़। तो चलिए गाइज़ वीडियो की शुरुआत करते हैं, और जो भी हमारे चैनल पे नए हैं तो उस वीडियो को ज़रूर सब्सक्राइब, मतलब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है ना गाइज़। तो चलिए गाइज़ वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं दोस्त, तो गाइज़ यहाँ पर देख सकते हैं हमारा सबसे पहला जो क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे फिजिक्स का जो सबसे पहला क्वेश्चन है, the unit of angular momentum is, और कोणीय संवेग का मात्रक होता है, मतलब कि कोणीय संवेग का मात्रक क्या होता है, the unit of angular momentum. तो फर्स्ट का जो हमारा आंसर हो जाएगा गाइज, फर्स्ट का जो हमारा आंसर हो जाएगा जूल सेकेंड। क्या हो जाएगा? जूल सेकेंड, मतलब कि जूल सेकेंड हो जाएगा, मतलब एक का हमारा सी नंबर आंसर हो जाएगा। चलिए गाइज जल्दी जल्दी वीडियो की वीडियो को जो है आगे बढ़ाते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, the dimensional formula for modulus of rigidity, ठीक है ना दोस्तों, इज क्या होगा। तो हमारा दो का जो आंसर हो जाने वाला है गाइज, यहाँ पे दो का जो हमारा आंसर हो जाएगा बी हो जाएगा। क्या हो जाएगा यहाँ पे, एम एल का पावर माइनस वन, टी का पावर माइनस टू, ठीक है ना गाइज। तो हमारा दो का हमारा बी नंबर आंसर हो जाएगा। चलिए गाइज नीचे चलिए, नीचे नेक्स्ट जो क्वेश्चन है हमारा गाइज काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग हमारा क्वेश्चन है, यहाँ पर देख सकते हैं, which of the following will be not the resultant of two vector ten units and fifteen units. तो काफ़ी ज़्यादा आसान क्वेश्चन है गाइज, इसका जो है सॉल्यूशन करेंगे तो थर्टी यूनिट्स हो जाएगा हमारा आंसर, मतलब कि हमारा सी नंबर आंसर हो जाएगा, तीन का हमारा सी नंबर आंसर हो जाएगा। चलिए गाइज काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये वीडियो, आपके एग्जाम में डायरेक्ट जो है इसी से क्वेश्चन इसी से क्वेश्चन जो है पूछे जाएंगे। तो आप एक एक क्वेश्चन जो है एकदम कंसंट्रेट होकर के देखिए, ठीक है ना गाइस। अगर आपको कोई प्रॉब्लम होती है तो आप हमारे को कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स कर सकते हैं, ठीक है गाइज। और जिनको भी pdf चाहिए तो उनको जो है 159 का जो है मेंबरशिप ज्वाइन कर लीजिए। सभी स्टूडेंट ने ज्वाइन कर लिया, सबको Question paper मिल गया। जो बचे हुए हैं आप ज्वाइन कर सकते हैं। आपको जो है व्हाट्सएप नंबर हमारे जो यूट्यूब चैनल पे सब पे जो है क्वेश्चन अवेलेबल है, मिल जाएंगे आपको। चलिए गाइज यहाँ पर देख सकते हैं चौथा नंबर हमारा क्वेश्चन है गाइज, ये हर साल जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। यदि पृथ्वी एवं चांद के बीच की दूरी आधा हो जाए तो गुरु गुरुत्वाकर्षण बल का मान में गुरुत्वाकर्षण बल के मान में परिवर्तन होगा। If the distance between earth and moon will becomes half of the, यहाँ पे क्या है दोस्तों, present value, then the value of gravitational force will be. तो हमारा क्या हो जाएगा गाइज, चार का हमारा फोर हो जाएगा, ठीक है ना, क्या हो जाएगा फोर, ठीक है दोस्तों, मतलब कि चार का हमारा बी नंबर आंसर हो जाएगा। चलिए नीचे आ जाइए, यहाँ पर the moment of inertia of circular disc about its diameter. तो पांच का जो क्वेश्चन है दोस्तों क्या है कि वृत्ताकार चक चकती का जड़ जड़त्व आघूर्ण चकती के व्यास के परितः होता है। तो पांच का जो हमारा आंसर हो जाएगा सी नंबर, ठीक है ना दोस्तों, क्या हो जाएगा सी नंबर हो, हो जाएगा हमारा, ठीक है ना। तो क्या हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा एम आर स्क्वायर बट्टा दोस्तों क्या हो जाएगा एम आर स्क्वायर बट्टा फोर, एम आर स्क्वायर बट्टा सॉरी एम आर स्क्वायर बट्टा क्या हो जाएगा फोर, ठीक है ना। तो हमारा हो जाएगा पाँच का सी नंबर आंसर। क्या है दोस्तों, पाँच का जो हमारा आंसर हो जाएगा सी नंबर हो जाएगा, याद रखिएगा क्या हो जाएगा सी हो जाएगा एम आर स्क्वायर बट्टा फोर। इसने बी गलत मारा, वैसे सी भी मार रखा है। चलिए नीचे आ जाइए गाइज, यहाँ पे छः छः का जो हमारा आंसर हो जाएगा the equation of simple harmonic motion whose amplitude V मतलब B five centimetre and time period of five second will be. तो सिक्स का जो हमारा आंसर हो जाएगा गाइज क्या हो जाएगा डी नंबर आंसर हो जाएगा। सिक्स का जो हमारा गाइज आंसर हो जाएगा वो डी नंबर आंसर हो जाएगा, क्या हो जाएगा D number y is equal to हमारा क्या हो जाएगा guys y is equal to five five sine four pi t, ठीक है ना। तो चलिए हमारा क्या हो जाएगा डी नंबर आंसर हो जाएगा किसका, तो हमारा सिक्स का डी हो गया। चलिए सेवन का देख लेते हैं गाइज। चलिए गाइज अब मैं आप अब अब मैं आपको जो है सिर्फ आंसर बताता हूँ, क्योंकि गाइज अगर मैं क्वेश्चन बोलूँगा तो बहुत ही ज़्यादा टाइम लग जाएगा, वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी बन जाएगी। तो चलिए गाइज हम जल्दी जल्दी से आपको आंसर टिक करके बताते हैं, ठीक है गाइज। अपना क्वेश्चन पढ़ लीजिए। सात का जो हमारा आंसर हो जाएगा गाइज, सात का हमारा डी नंबर आंसर हो जाएगा, क्या हो जाएगा डी नंबर आंसर हो जाएगा आर स्क्वायर। चलिए नीचे आ जाइए guys, according to Wien's displacement law is, तो हमारा क्या हो जाएगा आठ का जो आंसर हो जाएगा ए नंबर। ये स्टूडेंट जो हमारा काफ़ी ज़्यादा ब्रिलियंट है, इसने काफ़ी अच्छे अच्छे आंसर मारे हैं, लगभग सबके सही आंसर मारे हैं, ठीक है ना। तो आठ के हमारा ए हो जाएगा। चलिए नीचे आ जाइए, चलेगा, जो भी आंसर मैं मार रहा हूँ उस पर आपको ध्यान देना, और जो आंसर मैं मार रहा हूँ वो सौ परसेंट करेक्ट है, ठीक है ना। आप ये मत सोचिए कि पहले से मारा हुआ है तो सर वही मार रहे हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये स्टूडेंट हमारा काफ़ी तेज़ है तो इसने सही आंसर मार रखे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। नाइन का देख लेते हैं दोस्तों, नाइन्थ का हमारा आंसर क्या हो जाए, नाइन्थ का यहाँ पे क्या है आपको पता होना चाहिए, काफ़ी ज़्यादा ईजी क्वेश्चन है। C P minus C B बराबर क्या हो जाएगा गाइस, आपने फॉर्मूला क्या पढ़ा है, आर बराबर क्या होता है guys, R is equal to हमारा क्या होता है सी पी माइनस सी बी, तो हमारा आर यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है ना गाइज, क्या हो जाएगा नौ का हमारा बी नंबर आंसर हो जाएगा। ये फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए। चलिए नाइन का हमारा बी नंबर आंसर हो जाएगा। चलिए एक आदर्श गैस के अणु का माध्य ऊर्जा का मान होता है the mean energy value of a molecule of an ideal gas. तो दस का हमारा क्या हो जाएगा थ्री बट्टा टू के टी, सबको पता होगा थ्री बट्टा टू और के टी, ठीक है ना। चलिए गाइज टेन का जो हमारा है सी नंबर आंसर हो जाएगा। चलिए गाइज क्वेश्चन में कोई दम ही नहीं है यार, हवा में उड़ा दो ये सब क्वेश्चन, क्या देख के आंसर मारना, ठीक है ना। और इस क्वेश्चन जो है ज़्यादा हार्ड नहीं होते, अगर आप पढ़ोगे थोड़ा भी, मेरा वीडियो देखते हो, मेरे चैनल पे सारे वीडियोज अवेलेबल है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस वीडियो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में बहुत ही सारे क्वेश्चन के मैंने सॉल्यूशन करवा रखे हैं। जाओ जितना तैयारी करना है करो और एग्जाम को जो है बढ़िया से लिखो और एग्जाम में एटी परसेंट मार्क्स सभी के आने चाहिए। चलिए गाइज यहाँ पे ग्यारह का देख लेते हैं, ग्यारह का हमारा आंसर हो जाएगा गाइज ग्यारह। चलिए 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 ग्यारह का जो हमारा आंसर हो जाएगा गाइज, ग्यारह का हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है, आप एक बार एक बार क्वेश्चन पढ़ लीजिए, ठीक है ना। ग्यारह का जो हमारा क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों, चलिए मैं पढ़ देता हूँ। If T be the tension of stretch string and M be the mass of of the per unit length of the string, then the transverse wave velocity of the string will be. तो बहुत आसान है यार, दस मतलब किस कितना का हमारा ग्यारह का हमारा सी नंबर आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा ग्यारह का हमारा, ग्यारह क्वेश्चन का हमारा सी नंबर आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा सी नंबर, टी बट्टा एम का पावर हाफ हो जाएगा। चलिए ठीक है ना, चलिए नीचे आ जाइए। अब नेक्स्ट देख लेते हैं दोस्तों, बारह का हमारा क्वेश्चन क्या है, बारह का देख लीजिए क्या है, विद्युतीय तीव्रता का नाभिकीय समीकरण होता है। तो बारह का जो हमारा आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा, ठीक है ना। The dimensional equation of electric field intensity, बहुत ही जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, रट लीजिए, ये आपको डायमेंशनल इक्वेशन पूछ लेगा आपको इलेक्ट्रिक फील्ड इंटेंसिटी का। तो बारह का हमारा क्या हो जाएगा बी नंबर आंसर। चलिए नीचे आ जाएगा, इस तेरह का देख लेते हैं। और यहाँ पे यार बहुत ही द ऐसा यूनिट ऑफ इलेक्ट्रिक फ्लक्स, तो बहुत ही ज़्यादा आसान क्वेश्चन है गाइज। और इस स्टूडेंट ने जो हमारा क्या हो जाएगा कि अब तेरह का जो हमारा आंसर हो जाएगा बी नंबर हो जाएगा, इलेक्ट्रिक फ्लक्स। यहाँ पे देख सकते हैं न्यूटन मीटर का पावर टू सी का पावर माइनस वन, यहाँ पे सी इनवर्स, ठीक है गाइज। तो हमारा तेरह का हमारा बी नंबर आंसर हो जाएगा। बहुत सारे स्टूडेंट मारेंगे वेबर, भाई मेरे वेबर जो होता है मैग्नेटिक फ्लक्स का होता है, मैग्नेटिक फ्लक्स का जो है हमारा ऐसा यूनिट क्या होता है, वेबर होता है। अगर मैग्नेटिक फ्लक्स होता है तो ए हो जाता है। यहाँ पे हमारा इलेक्ट्रिक फ्लक्स दे रखा है तो हमारा बी होएगा, ठीक है ना गाइज। यहाँ पे तेरह का हमारा बी नंबर आंसर हो जाएगा। चलिए नीचे आ जाइए, चौदह का देख लेते हैं दोस्तों। चौदह का जो हमारा उसी तरह आंसर हो जाएगा, ए नंबर आंसर हो जाएगा, ठीक है। चौदह का ए हो गया। चलिए नीचे आ जाइए, पंद्रह का देख लेते हैं गाइज। पंद्रह का हमारा, पंद्रह का हमारा क्या हो जाएगा, पंद्रह का हमारा सी नंबर आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। The SI unit of pole strength is, तो पंद्रह का हमारा क्या हो जाएगा, सी नंबर आंसर। क्या हो जाएगा, पंद्रह का हमारा सी नंबर आंसर, ठीक है। चलिए सी नंबर आंसर हो जाएगा हमारा पंद्रह का। आ जाइएगा सोलह का देख लेते हैं। सोलह का जो हमारा आंसर उसी तरह गाइज यहाँ पे देख सकते हैं सोलह। चलिए गाइज सोलह जो है Question नंबर सोलह गाइज आपको मैं बता देना चाहूँगा, सोलह जो है आप लोगों के लिए होमवर्क है। एक क्वेश्चन मैं यहाँ पे छोड़ रहा हूँ, आप लोगों के लिए होमवर्क है, आप लोग बनाइए और कमेंट्स बॉक्स में हमको आंसर बताइए। मैं हर हर Question paper में एक एक दो क्वेश्चन आपको होमवर्क के लिए दूंगा। तो हमारा सोलह का जो है होमवर्क है आपको बना करके जितना भी आंसर होता है वो आप कमेंट्स करिए, ठीक है। चलिए सत्रह का देखते हैं। सत्रह का क्या होगा गाइज, सत्रह का हमारा यहाँ पे for normal adjustment of the length of an astronomical telescope will be, तो सत्रह का जो हमारा आंसर हो जाएगा एल इज इक्वल टू क्या होता है, F zero plus F E होता है। क्या होता है, L is equal to F zero plus F E हो जाता है। तो कौन सा हमारा गाइज, सत्रह का हमारा डी नंबर आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, डी नंबर आंसर। अगर किसी भी स्टूडेंट को डाउट हो रहा है तो जाकर के गूगल कर लो, सारे आंसर पहले से मिलाकर यहाँ पे बताए गए हैं और सभी को सभी का आंसर बिल्कुल सौ परसेंट करेक्ट है। तो डाउट करने की नो डाउट, ठीक है ना। ओपीएस स्टडी Solution पे जो भी आंसर बताया जाता है वो आपको सौ परसेंट करेक्ट ही बताया जाएगा, ठीक है ना। तो थ्रस्ट करिए और अपने एग्जाम की तैयारी करिए और एकदम बढ़िया से तैयारी करिए, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, एकदम पूरा कंसंट्रेट होकर के वीडियो को देखिए, एंजॉय करिए। चलिए गाइज अगला अठारह का देख लेते हैं गाइज। अठारह का हमारा क्या हो जाएगा, the minimum deviation angle of the prism of refractive index N and angle of prism A is, तो हमारा अठारह का आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, N plus one into A हमारा आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, N plus one into A, मतलब का इसका जो देख सकते हैं कहाँ है, मैच करिए, सी नंबर आंसर। चलिए गाइज यहाँ पे स्टूडेंट ने मिस्टेक किया, बी मार रखा है, गलत है, हमारा जो आंसर हो जाएगा सी हो जाएगा। अठारह का क्या होगा, सी। चलेगा ठीक है ना। जो मैं आंसर मैंने बोला था कि हम लोग आपको सौ परसेंट करेक्ट आंसर देंगे तो सी होगा, इन्होंने गलती किया। चलिए गाइस हमारा अठारह का सी हो गया। चलिए नीचे आ जाइए, उन्नीस का देख लेते हैं दोस्तों। The phase difference phi is related to path difference पाथ बोला है मैंने, ठीक है, और कुछ मत समझना, डेल्टा एक्स बाय। तो 19 का हमारा क्या हो जाएगा गाइज, बहुत ही आसान क्वेश्चन है गाइज, 19 का बता सकते हो, हमारा two pi by lambda five हो जाएगा। क्या two pi by lambda five, मतलब कि 19 का जो हमारा आंसर हो जाएगा कहाँ है, चलिए टू पाई यहाँ पे नीचे में डी हो जाएगा, टू पाई बाय क्या है लेमडा फाइव, ठीक है ना, तो हमारा हो जाएगा 19 का डी नंबर हो जाएगा। चलिए 20 का देख लेते हैं guys. Any particle of mass m and charge q is accelerated through uh, the uh, sorry through a potential V, the de Broglie wavelength of the particle will be. काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट गाइस, ये क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। 20 का जो हमारा आंसर हो जाएगा सी नंबर आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, सी नंबर आंसर हो जाएगा। 20 का हमारा क्या होने वाला है, सी एच बट्टा root under two Q M V, ठीक है ना, ये हमारा आंसर हो जाएगा, मतलब कि सी नंबर आंसर। चलिए गाइस नीचे आ जाइए, क्वेश्चन में कोई दम ही नहीं है यार। The minimum angular moment of of electron in hydrogen atom will be, hydrogen परमाणु में इलेक्ट्रॉन का न्यूनतम कोणीय वेग क्या होता है, तो 21 का हमारा आंसर हो जाएगा टू पाई एच जूल सेकेंड। क्या होगा, two pi h joule second, two pi h, ठीक है, जूल सेकेंड। यहाँ पे हमारा 21 का जो आंसर हो जाएगा गाइस डी नंबर आंसर हो जाएगा two pi h joule second. B गलत मार रखा है, चलो यार सबसे गलती होती है, तो एक दो क्वेश्चन इसने भी क्या कर रखा है, मिस्टेक से जो है इनकरेक्ट आंसर मार रखा है, तो घबराने की जरूरत नहीं। 21 का हमारा डी नंबर आंसर हो जाएगा। चलिए अब चलिए लास्ट जो हमारा क्वेश्चन है ऑब्जेक्टिव हमारा guys and gate sorry NAND gate का बुलियन व्यंजक, मतलब the Boolean expression of Boolean expression of expression for NAND gate, ठीक है ना, नैंड गेट, यहाँ पे नैंड गेट का पूछा जा रहा है, तो क्या यार जोड़ दो नोट प्लस एंड, ठीक है ना, ये हमारा एंड बन जाता है, नैंड बन जाता है, ठीक है ना, तो ये दोनों मिक्स करके है तो क्या हो जाएगा हमारा, चलिए मैं बताता हूँ, y is equal to y is equal to A B A dot B, ठीक है ना, क्या हो जाएगा एक्सप्रेशन जो हमारा ए डॉट बी हो जाएगा, तो कौन सा है ए डॉट बी के ऊपर बार हो जाएगा, ठीक है ना, तो ए डॉट के बी के ऊपर बार हो जाएगा, तो खोज लीजिए ये सही मार रखा है। 22 का जो हमारा डी नंबर आंसर हो जाएगा। चलिए गाइस आपको मैंने पूरा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के आंसर बता दिया, 100% करेक्ट, ठीक है ना, 22 का हमारा डी नंबर आंसर हो जाएगा, ठीक है ना गाइस। तो चलिए गाइस ये ऑब्जेक्टिव हमारा पोर्शन खत्म हो गया, मुझे नहीं लगता कोई प्रॉब्लम होनी चाहिए। आप देख सकते हैं सब्जेक्टिव क्वेश्चन यार, यहाँ पे पूछा what is the related between relation between gravitational field intensity and gravitational potential, ठीक है ना guys, what is the relation between gravitational field of intensity and gravitational potential, ठीक है गाइस, तो इसका आप कर सकते हैं। चलिए गाइस काफ़ी ज़्यादा आसान क्वेश्चन है, ज़्यादा मुश्किल नहीं है। अगर आपके इनके इनके आंसर चाहिए तो मैं आपको बता देने वाला हूँ, ओपीएस स्टडी सॉल्यूशन का गेस पेपर में मिल जाएगा आपको जो है, उसके लिए 299 का मेंबरशिप ज्वाइन कीजिए। आपको गेस पेपर के साथ साथ क्या मिलेगा, प्रीवियस ईयर के सारे क्वेश्चन फ्री में मिल जाएंगे, ठीक है ना गाइस। तो 299 का मेंबरशिप ज्वाइन करना पड़ेगा, करना चाहते हो कर ले, वैसे सभी स्टूडेंट ने गेस पेपर वगैरह सब ले लिया है।
जो भी पीछे से बच गए हो तो जाकर के ले सकते हो, फ़ायदा उठा सकते हो एग्जाम में अच्छा परसेंटेज लाने के लिए। यार तुम लोगों को गेस पेपर पढ़ना चाहिए, गेस पेपर में ये सारे सब्जेक्टिव क्वेश्चन के आंसर मिल जाएंगे, एक एक हम लोगों ने रख रखे हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पे what do you mean by electric flux, बहुत आसान है यार। चुंबकीय आघूर्ण की एसआई मात्रक बीमा लिखे, यहाँ पे SI unit and dimension of magnetic moment, ठीक है ना। नोर गेट की सतह, यह सारा कुछ मिल जाने वाला है, ठीक है ना। काफ़ी आसान क्वेश्चन है यार, ज़्यादा हार्ड नहीं है। आप लोग जाकर के लेना है तो लो, आप बनाओ, अगर आपके पास है तो ये सारे क्वेश्चन तैयार कर लो। अगर आपके पास गेस पेपर है, अगर मिल रहे हैं तो कर लो, नहीं है तो ले लो जाकर के, ठीक है। चलो गाइस, इस तरह के हमारे क्वेश्चन है, मैं आपको और भी दिखा देना चाहूँगा। अब ये लॉन्ग टाइप के हैं, ठीक है ना, ये हमारे लॉन्ग टाइप के Question paper हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों इलेक्ट्रिक डाइपोल, ठीक है, ये तो आप पढ़ ही लेना, ठीक है ना, कुलम्स लॉ वगैरह पढ़ लेना, ठीक है, यहाँ पर ये पढ़ लेना। ये साइक्लोट्रॉन विथ लेवल डायग्राम, ये साइक्लोट्रॉन या साइक्लोट्रॉन वाला पढ़ लेना आप, ठीक है, वर्किंग पूरा पूछेगा पाँच नंबर का। तो चलिएगा गाइस, आप लोगों को मैंने कितना मिनट का वीडियो होगा मेरा भाई, सोलह मिनट का वीडियो हो गया, पहला वीडियो था, ठीक है, मैंने आपको डिटेल से पढ़ाया। आगे मैं मैथ, फिजिक्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स का तो हो गया, केमिस्ट्री, मैथ, हिंदी, इंग्लिश, सभी के आप लोगों को Question paper आने वाले हैं। और टेंथ क्लास के जो भी स्टूडेंट है वेट करेंगे थोड़ा मेरे भाई, आपका भी क्वेश्चन आने वाला है। तो आशा करते हैं गाइज आप लोगों को आज की जो वीडियो है काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी, और पसंद आई होगी तो हमारे चैनल के साथ बने रहें। एग्ज़ाम को क्रैक करने के लिए, नंबर लाने के लिए चैनल के साथ बने रहें, ठीक है ना गाइज। और मैं आपको मोटिवेट कर देना चाहूँगा गाइज, ये लास्ट का जो टाइम बचा हुआ है इसमें यार पूरा मन लगा के, दिल लगा के पढ़ो। एग्ज़ाम के बाद जितना हो सकता है मस्ती करना, जो करना है करना, लेकिन ये अभी जो आपका दस बीस दिन का टाइम बचा हुआ है मेरे हिसाब से तो यार आज एक तारीख है तो कहाँ थे बारह तेरह दिन बचा हुआ है, ठीक है ना। तो पढ़ लो जितना पढ़ना है, ठीक है गाइज। आशा करते हैं, आशा करते हैं गाइज वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आएगी तो करिएगा लाइक, शेयर, सब्सक्राइब। नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस तरह की वीडियो के लिए हमारे चैनल के साथ बने रहें। और जो भी सवाल है आपके यार कमेंट्स बॉक्स में जाकर के कमेंट्स करो, ठीक है, जो भी करना है करो। मिलेंगे फिर एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू सो मच।